नमस्कार, स्वागत है LNMU Notes में। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो 4 साल का graduation BA BSc BCOM जो 4 साल का लागू हुआ है उसके ऊपर बात करेंगे कि वो जो Bachelor degree है या फिर जो आप ऑनर्स करते थे पहले 3 साल वाला, तो इस course को भी आप जो है वो 4 साल करना ज़रूरी है या 4 साल आप नहीं भी कीजिएगा, 3 साल में भी अगर आप छोड़ते हैं तो आपको डिग्री मिलेगा या नहीं मिलेगा, या फिर आपको कैसे डिग्री मिलेगा, कौन सा डिग्री मिलेगा। अगर आप 1 साल के बाद पढ़ाई छोड़ देते हैं तो कौन सा डिग्री मिलेगा, फिर आपके पास अगर 2 साल का पढ़ाई छोड़ देते हैं, 2 साल के बाद अगर आप छोड़ते हैं पढ़ाई तो आपको कौन सा डिग्री मिलेगा। ऐसे ही करके जो 4 साल का course है, अगर आप 3 साल में भी छोड़ना चाहते हैं तो भी आपका course जो है वो पूरा हो जाएगा। आपको करना क्या है और कैसे क्या खबर है, ये ऑफिशियल है, ये कोई अपने मन से नहीं कहा जा रहा है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि Bihar ke sabhi university में 2023 से ही 4 साल वाला सेशन लागू हो चुका है graduation लेवल पे, यानी BA BSc BCOM जो ग्रेजुएट लेवल होता है उस पे जो है वो 4 साल का जो है वो course लागू हो चुका है, सिलेबस वगैरह जो है वो चल रहा है, ठीक है। तो उसके हिसाब से अगर देखें तो पुराने स्टूडेंट को जो है वो पता होना चाहिए, जो स्टूडेंट जो है वो semester 1 का एग्ज़ाम दे चुके हैं, semester 2 का तैयारी में है, उनको पता होना चाहिए। पहले वीडियो बना के बता दिया गया था, जैसे खबर जो है वो राज, राजभवन के तरफ से जारी किया गया था या फिर जो भी न्यूज़पेपर के माध्यम से न्यूज़ निकल के आया था वो सारा जानकारी आपको दे दिया गया था। फिर भी जो नए स्टूडेंट हैं या फिर कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको खबर नहीं मिला होगा, अगर वो उनको लगता है ऐसा कि 4 साल का course है तो आपको पूरा 4 साल करना ही पड़ेगा, ये कोई ऐसा नहीं है, कोई बांध के आपको नहीं रखा गया है। इसमें जो है वो आप जब चाहे जब जो है वो जितना मर्जी आप पढ़ाई करके छोड़ सकते हैं और कुछ दिन बाद फिर आके जो है वो एडमिशन ले सकते हैं और आपका जो है वो वहीं से फिर स्टार्ट हो जाएगा। ऐसा सिस्टम जो है वो लागू किया गया। तो हम लोग बात करेंगे जो ऑफिशियल जारी किया जाता है उसके हिसाब से, ऑफिशियल न्यूज़ के हिसाब से जो राजभवन के द्वारा जारी किया गया था उसके हिसाब से उसमें क्या लिखा गया है 3 साल का course में और 4 साल का course के बारे में, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे जो नोटिस निकल के आता है, जो नोटिस निकल के जो नोटिस जारी किया गया university के, सॉरी राज राजभवन से जो नोटिस जारी हुआ था course के बारे में कि आपका कौन सा course जो है वो कब कंप्लीट होगा और कौन सा डिग्री आपको दिया जाएगा कितने समय के बाद, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये 4 साल का course जो है वो 3 साल में पूरा होगा या नहीं होगा, ये ऑफिशियल है या नहीं है, या अपने मन से आप छोड़िएगा तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा बाद में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे सबसे पहले यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है, यह स्पष्ट करना आवश्यक है कि वर्तमान व्यवस्था में जो भी छात्र मात्र स्नातक की डिग्री पाना चाहते हैं उन्हें 6 semester अर्थात 3 वर्षों में स्नातक की डिग्री उपलब्ध हो जाएगी, ठीक है। अगर आप जो है वो सिर्फ स्नातक का डिग्री यानी कि आप Bachelor degree लेना चाहते हैं तो आप 3 साल में भी पढ़ाई छोड़ सकते हैं, आपको Bachelor degree 3 साल का दे दिया जाएगा। इसमें कोई बांध के रखा नहीं हुआ है कि आपको 4 साल वाला ही जो है वो करना है। तीन वर्षों में जो है वो स्नातक की डिग्री उपलब्ध हो जाएगी। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, सामान्य छात्रों को स्नातक की डिग्री प्राप्त करने के लिए तीन वर्षों तक ही अध्ययन करना होगा, ठीक है। मतलब कि अगर आप जो है वो एक नॉर्मल स्टूडेंट, मतलब कि आपको कोई एडवांस लेवल का आगे जो है वो एडवांस लेवल का पढ़ाई नहीं करना है, रिसर्च वगैरह या फिर कोई आगे जो है वो पढ़ाई होता है जो एडवांस लेवल का होगा वो नहीं करना, आपको सिर्फ एक सिंपल सा Bachelor degree चाहिए, तो आप तीन साल तक पढ़ाई करके छोड़ सकते हैं। लेकिन उसमें कंडीशन है जिसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे, ठीक है। आगे क्या लिखा हुआ है कि जो चौथा सेमेस्टर होगा, जो सॉरी जो चौथा वर्ष होगा, जो आखिरी साल होगा, जो चार चौथा साल होगा, वो विकल्प है, ठीक है। विकल्प केवल उन छात्रों के लिए है जो अपनी इच्छा अनुसार उच्चतर शिक्षा अथवा विदेशों में पढ़ाई करने के लिए या अन्य विश्वविद्यालय जहां उच्चतर शिक्षा के लिए स्नातक स्तर पर चार वर्षों की शिक्षा आवश्यक हो, वहां प्रवेश पाना चाहते हो। तो ये जो चार साल का ऑप्शन है, जो चौथा साल है, वो उन स्टूडेंट के लिए है जो आगे का पढ़ाई, हाई लेवल का पढ़ाई करना चाहते हैं, जैसे रिसर्च वगैरह में जाना चाहते हैं उनके लिए है, या फिर जो विदेश में जाना चाहते हैं, विदेश में पढ़ाई करना चाहते हैं, या फिर ऐसे university में उनको बाद में एडमिशन लेना है जहां चार साल का graduation मांगा जाता है, ऐसे course में जो है वो एडमिशन लेना होगा उनको, जहां चार साल का graduation मांगा जाएगा, उनको ही सिर्फ चार साल का graduation करना है। आप नॉर्मल Bachelor degree, सिर्फ आपको ऑनर्स वाला डिग्री बैचलर वाला चाहिए तो आप तीन साल में भी आपका जो है वो course ख़त्म हो जाएगा। आपको तीन साल तक ही पढ़ना है, चार साल तक आपको पढ़ने का कोई ज़रूरत नहीं है अगर आपको आगे रिसर्च वगैरह या एडवांस लेवल का पढ़ाई कोई नहीं करना है तो, ठीक है। यह विकल्प भी केवल वे छात्र ले पाएंगे जो तीन वर्षों में निर्धारित ग्रेड से ऊपर का ग्रेड प्राप्त किया हो, ठीक है। चार वर्ष उपरांत उन्हें रिसर्च सहित स्नातक की डिग्री मिलेगी, ठीक है। तो जो चार साल वाला डिग्री है, जो तीन साल के बाद का जो पढ़ाई होगा, जो तीन साल के बाद का डिग्री होगा, वो भी सिर्फ वही छात्र, वही स्टूडेंट कर सकते हैं जिनका निर्धारित ग्रेड पूरा होगा, मतलब कि वो पूरा ग्रेड करेगा, या फिर जो नोटिस के हिसाब से सेवन पॉइंट फाइव सी जी पी ए उनका होना पड़ेगा, ठीक है। जो पिछला जो तीन साल का जो रिजल्ट आया हुआ है उसमें अगर उनका सेवन पॉइंट फाइव सी जी पी ए है तभी वो तीन साल बाद वाला जो course है ऑनर्स विथ रिसर्च, रिसर्च के साथ वाला ऑनर्स वाला जो डिग्री है वो उनको मिलेगा, वरना आपको जो है वो ऊपर तीन साल के बाद वाला जो एडमिशन होगा वो नहीं करने देगा जब तक आपका सेवन पॉइंट फाइव पर सी जी पी ए नहीं होगा। अब ये सी जी पी ए क्या है इसके बारे में हम लोग किसी दूसरे वीडियो में बात करेंगे। सी जी पी ए परसेंटेज कैसे मार्क आपको दिया जाता है, ये सारा चीज़ जो है वो चार सेमेस्टर वाला सॉरी semester system में जो मार्क दिया जाता है उसके बारे में हम लोग अलग अलग से वीडियो में बात करेंगे।
फिलहाल हम लोग बस यही बात कर रहे हैं कि 3 साल वाला जो है वो कोर्स, मतलब कि आप 4 साल वाला कोर्स जो है वो 3 साल में पूरा कर सकते हैं या नहीं कर सकते, या छोड़ सकते हैं या नहीं छोड़ सकते। तो देखिए जैसे कि आपको यहाँ पे लिखा हुआ है ये ऑफिशियल है, ठीक है, ये कहीं से उठाया नहीं गया है कि इधर उधर से, ये ऑफिशियल है जो राजभवन के तरफ से जारी किया जाता है, उसके हिसाब से आपको बता दिया गया है, ठीक है। आप जो है वो 3 प्रकार से मतलब कि जो है वो डिग्री ले सकते हैं। आप चाहे तो 1 साल बाद भी छोड़ सकते हैं, 2 साल बाद भी छोड़ सकते हैं, या फिर आप जो है वो 3 साल बाद भी छोड़ सकते हैं। तो 3 साल बाद जो आप छोड़ सकते हैं उसमें आपको ऑनर्स का डिग्री मिल जाएगा, ठीक है। जो भी आपका मेजर सब्जेक्ट होगा, मेजर माइनर जो सब्जेक्ट होगा उसमें आपको ऑनर्स का डिग्री मिल जाएगा। 3 साल में जो है वो आप पूरा कर सकते हैं। अब अगर नोटिस को देखें, जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था, जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था 2023 के एडमिशन के लिए, जो भी सिलेबस वगैरह है, जो पैटर्न वगैरह है, उसके लिए जो जारी हुआ था, उसमें अगर आप लोग देखें तो देखिए यहाँ पे जो है वो एग्जिट प्रोग्राम दिया हुआ है। एंट्री और एग्जिट प्रोग्राम जो इस सिस्टम को कहा जा रहा है, multiple entry multiple exit programme कहा जा रहा है। तो ये एग्जिट प्रोग्राम क्या है? एग्जिट प्रोग्राम यही है कि आप जो है वो जब चाहे कोर्स जो सेमेस्टर वगैरह है, 2 सेमेस्टर के बाद जो है वो छोड़ सकते हैं, या 4 सेमेस्टर पूरा करने के बाद छोड़ सकते हैं, या फिर 6 सेमेस्टर पूरा करने के बाद छोड़ सकते हैं। तो 6 सेमेस्टर पूरा करने के बाद छोड़ सकते हैं, कहने का मतलब है 3 साल के बाद छोड़ सकते हैं, क्योंकि 1 साल में 2 सेमेस्टर का एग्ज़ाम होता है, ठीक है। 1 साल में छोड़ते हैं तो अंडर, अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट मिलता है, उसके बाद 2 साल के बाद छोड़िएगा तो अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा मिलेगा, ठीक है, ये मिलेगा सर्टिफिकेट, ठीक है, उसके बाद मिलेगा डिप्लोमा, ठीक है, अगर छोड़ते हैं तो, ठीक है। और 3 साल में छोड़िएगा तो बैचलर ऑफ साइंस, आर्ट्स या कॉमर्स जो भी है आपका, उसके साथ ऑनर्स वाला डिग्री आपको दे दिया जाएगा। बैचलर ऑफ साइंस ऑनर्स या फिर बैचलर ऑफ आर्ट्स ऑनर्स या फिर बैचलर ऑफ कॉमर्स ऑनर्स, जो भी आपका सब्जेक्ट रहेगा उस सब्जेक्ट में आपको ऑनर्स का डिग्री मिल जाएगा 3 साल में, शर्ते आपने पूरा क्रेडिट पूरा किया हो तो, ठीक है। मतलब कि जो भी परसेंटेज ज़रूरी है पास होने के लिए उतना परसेंट आपको जो है वो लाना पड़ेगा, तभी आपको जो है वो ऑनर्स का डिग्री मिल जाएगा। ये तो स्वाभाविक है कि पास रहिएगा तभी ये मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका 3 साल और 4 साल के बाद। अब बात जो है वो अगर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात कर लेंगे कि 3 साल वाला आपको करना पड़ेगा या फिर आपको 3 साल का करना चाहिए या फिर आपको 4 साल का करना चाहिए, कौन सा जो है वो आपको फ़ायदा होगा, ठीक है। तो देखिए 3 साल का जो है वो अगर बात करें यहाँ पे, अगर फटाफट से बात कर लेते हैं एक पॉइंट पे कि 3 साल का कोर्स में और 4 साल का कोर्स में एक जो है वो डिफरेंस आपको नॉर्मल स्टूडेंट के जैसा जो है वो साधारण स्टूडेंट के जैसा अगर देखें तो 3 साल के बाद जो है वो 2 साल का पीजी करना पड़ेगा, 4 साल के बाद जो है वो आपको 1 साल का पीजी करना पड़ेगा। M A M S C M com करते हैं 4 साल के बाद तो एक ही साल हो जाएगा आपका, और 3 साल में छोड़ देते हैं और पीजी में बाद में एडमिशन लीजिएगा तो आपको 2 साल का कोर्स करना पड़ेगा। सिंपल यही डिफरेंस है। अगर हाई लेवल पे पढ़ाई नहीं करना है तो सिंपल सा ये डिफरेंस है, ठीक है। हाई लेवल का जो पढ़ाई करना है उसके बारे में अलग हम लोग जो हम लोग जो है वो बाद में बात कर लेंगे, ठीक है।
तो सिंपल हो गया ये आपको। उसके बाद अगर डिग्री का बात करें तो डिग्री का बात करें तो आपको डिग्री दिया कैसे जाएगा, कैसे आपको डिग्री मिलेगा। तो student will awarded degree in UG honours major and minor if he or she earns all the credit of first, second, third, fourth, five and six, seven and eight semester. मतलब कि पूरा semester जो है वो पूरा होगा तब उसका बात किया जा रहा है। Student who wants UG degree with research in major he or she must obtain 7.5 CGPA। जैसा कि आप लोगों को अभी बता दिया गया था कि जो 4 साल वाला डिग्री होगा, जो 4 साल वाला कोर्स करेगा उसको जो है वो 7.5 CGPA लाना पड़ेगा, तभी आपको जो है वो 4 साल वाला जो है वो डिग्री मिलेगा ऑनर्स विथ रिसर्च, रिसर्च वाला के साथ, ठीक है, रिसर्च के साथ ऑनर्स का डिग्री जो है वो मिलेगा, ठीक है। आप जो है वो, अ, 1 टू 6 में 7.5 CGPA लाइएगा, मतलब कि 3 साल का जो भी आपका रिजल्ट होगा उसमें 7.5 CGPA रहेगा, तभी आपको जो है वो मिलेगा, ठीक है, 4 साल वाला जो ऑनर्स विथ रिसर्च है उसके बारे में, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया आप लोगों का ये जो है वो जो भी सवाल था या फिर जो कन्फ्यूज़न था कि 4 साल का कोर्स में एडमिशन क्यों ले, ठीक है, 4 साल जो है वो आपका अगर दूसरा कोर्स भी है तो वो भी आप कर सकते हैं, ऐसा जो है वो चल रहा था। बहुत सारा जो है वो क्वेश्चन आ रहा था कि 3 साल वाला कोर्स ख़त्म हो गया या फिर जो है वो अब नहीं आएगा या फिर कैसे एडमिशन लेंगे 3 साल में, ठीक है। तो ये सारा चीज़ जो है वो उम्मीद करते हैं कि क्लियर हो गया होगा कि अब जो है वो 3 साल में अगर आप चाहते हैं थर्ड ईयर के बाद पढ़ाई नहीं करना तो 3 साल के बाद भी आप क्रेडिट पूरा करके, यानी कि जो परसेंटेज चाहिए होता है पास होने के लिए उतना परसेंट आप लेके, ठीक है, 45 के मान के, 45 के आसपास मान के चलिए, अगर आप जो है वो लेके आते हैं 4.5 के आसपास, ठीक है, 4.5 CGPA के आसपास आप लेके आते हैं तो semester में जो है वो पास माने जाते हैं। ये सारा क्राइटेरिया अगर हम लोग बाद में बात करें तो ठीक रहेगा क्योंकि ये वीडियो जो है वो लंबा हो जाएगा। तो 3 साल के बाद मोटा मोटी इस वीडियो से यही है कि 3 साल के बाद जो है वो आप जो है वो ऑनर्स का डिग्री ले सकते हैं, 3 साल के बाद पढ़ाई छोड़ सकते हैं। बाद में पीजी अगर करना चाहेंगे तो दो साल पी दो साल का जो है वो पीजी करना पड़ेगा। 4 साल का वही लोग करें जिनको आगे रिसर्च वगैरह करना है या एडवांस लेवल का पढ़ाई करना है या फिर किसी दूसरे university में एडमिशन लेना है जिसमें जो है वो 4 साल का graduation मांगा जाता है, या फिर कहीं विदेश वगैरह में जाना है, या फिर कोई ऐसा कोर्स में एडमिशन लेना है जिसमें 4 साल का जो है वो मांगा जाएगा। और अब तो जो है वो लागू हो गया है कि 4 साल का जो है वो कोर्स जो किया रहेगा वो जो है वो नेट वगैरह डायरेक्ट दे सकता है, नेट में जो नेट का एग्ज़ाम जो है वो दे सकता है, ठीक है। तो ये सब एडवांस लेवल का बात है जिसको हम लोग धीरे धीरे जो वीडियो आते जाएगा उसमें हम लोग धीरे धीरे एक एक टॉपिक को जो है वो क्लियर करते जाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ LNMU Notes के यूट्यूब चैनल पे।